फ्लिपकार्ट की ऐप के अंदर आप लोगों ने देखा होगा flipkart pay later का फीचर मिलता है। अब अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हो कि ये क्या होता है, कैसे इसको एक्टिवेट करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, इसके फीस एंड चार्जेस क्या हैं और ओवरऑल ये आपके लिए अच्छा रहेगा, बेकार रहेगा, आपको एक्टिवेट करना चाहिए या नहीं, सारी चीज़ें मैं आज आपको इस वीडियो में बहुत सिंपल तरीके से बताने वाला हूं। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं flipkart pay later होता क्या है। तो देखो, मैं आपको एकदम प्रैक्टिकल तरीके से बताता हूँ। जब आप फ्लिपकार्ट की ऐप ओपन करके अंदर देखते हो कि भाई flipkart pay later का फीचर यहाँ पे मिलता है, नीचे एक्टिवेट का ऑप्शन भी आता है। तो अगर आप इसको एक्टिवेट करते हो तो होता क्या है कि फ्लिपकार्ट आपको आईडीएफसी बैंक के थ्रू एक पर्सनल लोन दिलवा देता है, जिसकी लिमिट पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस हज़ार कुछ भी हो सकती है, जिसको बाद में जाके आप अपने सिबिल पे चेक करोगे तो जो आपको पे लेटर एक्टिवेट होके जितनी लिमिट मिली है उतनी ही लिमिट का आपको आपके सिबिल पे पर्सनल लोन दिखेगा। तो ये पे लेटर एक तरह का पर्सनल लोन होता है। अभी इसका यूज़ क्या है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। पहले एक्टिवेट इसको कैसे करते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सिंपल है, फ्लिपकार्ट की ऐप के अंदर जहाँ पे आपको पे लेटर का ऑप्शन आ जाता है, उस पर नीचे एक्टिवेट का ऑप्शन होता है, उस पर टैप करोगे तो अंदर तीन स्टेप में आप इसको एक्टिवेट कर सकते हो। फर्स्ट में आपसे आपका पैन कार्ड नंबर मांगेगा, वो आप डाल के आगे सबमिट करोगे तो आपके पास ओटीपी वगैरह आएगा, वो आप डाल दोगे। फिर सेकंड स्टेप में आपसे आपका आधार कार्ड मांगेगा, आधार कार्ड की डिटेल डाल के आप सबमिट करोगे। थर्ड स्टेप में आपको अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स यहाँ पे डालनी है। अब वो भी आप डाल सकते हो, नहीं तो नीचे यूपीआई का ऑप्शन आता है, आप चाहो तो अपनी यूपीआई आईडी भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो आप ये सब करके जैसे ही सबमिट करोगे आपका flipkart pay later activate हो जाएगा और आपको कितनी लिमिट मिलेगी, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस हज़ार कुछ भी लिमिट मिल सकती है, सभी लोगों को अलग अलग मिल जाएगी। तो जब आप ये एक्टिवेट कर लोगे आपकी लिमिट आपको तभी पता लग जाएगी। अब वो जो लिमिट है वो एक तरह का पर्सनल लोन है। अब इसका यूज़ क्या होगा उसके बारे में बात करते हैं। देखो, आप flipkart pay later को एक्टिवेट कर लेते हो, जितनी भी आपको लिमिट मिल जाएगी, अब उसका होगा क्या कि आप फ्लिपकार्ट और मिंत्रा से कुछ भी परचेज कर सकते हो। कैसे? मान लो भाई आपके पास पैसे नहीं है शॉपिंग करने के लिए, आपको फ्लिपकार्ट से या मिंत्रा से कुछ भी खरीदना है और आपके पास पैसे नहीं है, तो आपने जो flipkart pay later activate कर रखा है उसमें जितनी भी लिमिट आपको मिली हुई है उतनी लिमिट तक का कोई भी प्रोडक्ट आप ले सकते हो। सिंपल है, आप सर्च कर लोगे जो भी आपको लेना है, फ़ोन, लैपटॉप या कुछ भी चीज़ है, आप उसको बाय करके एंड में पेमेंट ऑप्शन पे लेके जाओगे तो वहाँ पे आपको दो ऑप्शन दिखेंगे। फर्स्ट ऑप्शन में होगा बाय नाउ और आपको नेक्स्ट मंथ में पेमेंट करनी होगी। सेकंड ऑप्शन आपको ईएमआई का भी आएगा, चाहे तो आप नेक्स्ट मंथ पेमेंट कर सकते हो जो भी प्रोडक्ट आप खरीद रहे हो उसकी, या फिर आप फ़ोन, लैपटॉप या कोई महंगी चीज़ है तो उसको ईएमआई पे भी वहाँ से ले सकते हो। अब हम इसके फीस एंड चार्जेस के बारे में बात कर लेते हैं। देखो, अगर आप इसको एक्टिवेट करते हो तो उसका आपको कोई भी चार्ज यहाँ पे नहीं देना पड़ेगा, लेकिन एक्टिवेट करने के बाद आप इसको यूज़ करते हो तो उसका हर महीने चार्ज आपको ज़रूर देना पड़ेगा। अभी कितना देना पड़ेगा ये लिमिट के अकॉर्डिंग अलग-अलग है। मान लो आपने flipkart pay later activate कर लिया, आपको लिमिट मिली 100 से 1000 तक के बीच में, तो आपको ऑलमोस्ट छः रुपये, यहाँ पे जीएसटी भी इंक्लूड होती है, छः रुपये के आसपास में आपको यूजेज चार्ज देना पड़ेगा। और अगर आपको लिमिट मिलती है 1000 से 3000 के बीच तो ऑलमोस्ट बारह रुपये के आसपास में आपको यूजेज चार्ज देना पड़ेगा। और 3000 के ऊपर कितने भी फिर आपको लिमिट मिले, 10, 15, 20 हज़ार, फिर आपको यहाँ पे लगभग अट्ठारह रुपये यूजेज चार्ज देना पड़ेगा। अब यहाँ पे काफ़ी सारे लोगों का एक क्वेश्चन भी होगा, एक कन्फ्यूज़न होगा कि भाई flipkart pay later activate कर लिया ठीक है, तो क्या अब हर महीने चार्ज देना होगा? नहीं, जिस मंथ आप पे लेटर को यूज़ करोगे तो ही आपको चार्ज देना पड़ेगा। अगर आप यूज़ नहीं करोगे तो आपको कोई चार्ज यहाँ पे नहीं देने पड़ेगा। इसके अलावा इसमें लेट पेमेंट फ़ीस पे भी चार्जेस हैं, जैसे कि आपकी ड्यू डेट आ जाती है, मान लो आपने इस मंथ में कोई प्रोडक्ट खरीदा, नेक्स्ट मंथ उसकी ड्यू डेट अगर निकल जाती है तो यहाँ पे भी आपके ऊपर लेट पेमेंट के चार्जेस लगते हैं। कितने लगते हैं वो यहाँ पे आपने कितनी अमाउंट यूज़ की है उसके ऊपर डिपेंड करता है। स्क्रीन पे आप देख सकते हो कि कितने चार्जेस आपको देने पड़ेंगे। और एक चीज़ की इसमें आपको प्रोसेसिंग चार्जेस भी देने पड़ते हैं। मान लो आप फ्लिपकार्ट से ईएमआई पे कोई चीज़ परचेज कर रहे हो, फ़ोन है, लैपटॉप या कुछ भी है, तो उस पर आपको मिनिमम हंड्रेड रुपीज़ या जितने का भी आप प्रोडक्ट खरीद रहे हो, मान लो आप किसी भी प्राइस का प्रोडक्ट खरीद रहे हो, उस पर वन पॉइंट फाइव परसेंट निकाल लेना। वो हंड्रेड से कम बैठता है तो मिनिमम आपको हंड्रेड रुपीज़ प्रोसेसिंग फ़ीस देनी पड़ेगी, और वो हंड्रेड से ज़्यादा अमाउंट आती है तो उतनी आपको प्रोसेसिंग फ़ीस देनी पड़ेगी। और ये थ्री मंथ, सिक्स मंथ और नाइन मंथ के लिए। अगर आप प्रोडक्ट ट्वेल्व मंथ की ईएमआई के लिए लेते हो तो यहाँ पे आपको पूरी ऑर्डर वैल्यू के, यानी कि जितने का टोटल आप प्रोडक्ट परचेज कर रहे हो उस पर टू परसेंट निकाल लेना, जितने भी अमाउंट आएगी वो आपको प्रोसेसिंग फीस यहाँ पे देनी पड़ेगी। अब सारी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं flipkart pay later के बारे में वो मैंने आपको बता दी हैं। अब एंड में बात कर लेते हैं ये आपको एक्टिवेट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्या ये आपके लिए यूजफुल होगा कि नहीं होगा। तो देखो, अगर आपके पास किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड है, आप कोई क्रेडिट कार्ड यूज़ करते हो, तो ऐसे में आपको कोई नीड नहीं है flipkart pay later की, आपको ये एक्टिवेट नहीं करना चाहिए। क्यों? क्योंकि देखो flipkart pay later में जो फीचर आपको मिलते हैं, जैसे कि आप प्रोडक्ट परचेज करके नेक्स्ट मंथ उसकी पेमेंट कर सकते हो या उसको ईएमआई पे ले सकते हो, वो ऑलरेडी आप अपने क्रेडिट कार्ड से कर सकते हो। आप ईएमआई पे भी चीज़ें ले सकते हो और नेक्स्ट मंथ क्रेडिट कार्ड का भी बिल जनरेट होता है। तो ऐसे में कोई नीड नहीं है flipkart pay later की। इसमें दो बड़े नेगेटिव पॉइंट भी हैं। फर्स्ट तो ये है कि आपको हर मंथ यूजेज चार्ज देना पड़ेगा अगर आप इसको एक्टिवेट करके यूज़ करते हो। सेकेंड चीज़ की यहाँ पे ईएमआई पे आप कोई चीज़ लेते हो तो यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा हाई है, अप टू 24% तक चला जाता है। अगर आप इसको अपने क्रेडिट कार्ड से कंपेयर करोगे तो यहाँ पे इंटरेस्ट रेट बहुत ज़्यादा है। तो क्रेडिट कार्ड अगर आपके पास है तो बिल्कुल भी नीड नहीं है flipkart pay later की। अगर आपके पास फिर किसी बैंक का क्रेडिट कार्ड नहीं है तो पहले मैं ये कहूँगा कि ट्राई कर लो, कहीं पे कोई बैंक क्रेडिट कार्ड दे दे तो वो पे लेटर से ज़्यादा बेहतर है। और अगर कोई क्रेडिट कार्ड नहीं देता है, आपके पास नहीं है, आपको ईएमआई पे चीज़ कुछ लेनी है, तो ऐसे में आप flipkart pay later को एक्टिवेट कर सकते हो। लेकिन हाँ, इसमें कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस थे वो मैंने आपको बता दिए। तो होपफुली आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, मैंने बहुत सिंपल तरीके से बताने की कोशिश करी है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ऐसे और वीडियोस देखने के लिए। और आप चाहो तो मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, उसका लिंक आपको नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मैं मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब के लिए thank you, bye bye.